जब कॉलेज एवं विश्वविद्यालयों में वरिष्ठ छात्रों द्वारा नए छात्रों को अपमानित किया जाता है या अभद्र हरकत करने के लिए बाध्य किया जाता है या अभद्र तरीकों का प्रदर्शन करने के लिए कहा जाता है तो इसे रैगिंग कहते हैं। मूल रूप से रैगिंग पश्चिमी सभ्यता की देन है। रैगिंग की शुरुआत यूरोपीय विश्वविद्यालयों में सीनियर छात्रों के द्वारा नए छात्रों के स्वागत किए जाने वाले मजाक से हुई। धीरे-धीरे यह पूरे विश्व में फैल गया। वर्तमान में करीब-करीब सभी देशों में इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। भारत में भी इसे प्रतिबंधित कर दिया गया है। टॉपिक में चर्चा करेंगे कि रैगिंग को रोकने के लिए भारत में क्या कानून है। टॉपिक शुरू करने से पहले आप लोगों से अनुरोध है कि इसे ध्यान से पढ़ें या सुनें। अच्छा लगने पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें एवं बेल आइकन दबाना न भूलें। चलते हैं टॉपिक पर। 1980 के बाद भारत में विश्वविद्यालयों, कॉलेजों में छात्रों को रैगिंग के कारण अपनी जान गंवानी पड़ी। तब सरकार एवं सर्वोच्च न्यायालय ने इस पर ध्यान दिया और अनेक कानून बनाए गए। रैगिंग साधारणतः शिक्षण संस्थानों में होता है। इसे रोकने के लिए निम्न कदम उठाया जा सकता है। नेशनल एंटी रैगिंग हेल्पलाइन अठारह सौ, एक सौ अस्सी, पचपन सौ बाईस पर शिकायत किया जा सकता है। Email address helpline at the rate of anti ragging dot in पर भी शिकायत दर्ज की जा सकती है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग में भी वेब पोर्टल पर ऑनलाइन शिकायत दर्ज की जा सकती है। विश्वविद्यालयों, कॉलेजों में anti ragging squad, anti ragging committee, member of the head of the faculty, head of the college के पास शिकायत दर्ज की जा सकती है। All India Council for Technical Education Act उन्नीस सौ सतासी के तहत ए आई सी टी ई रेगुलेशंस 2009 का निर्माण तकनीकी कॉलेजों में रैगिंग को रोकने के लिए किया गया है। इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट 1956 के तहत भी medical council of India regulation 2009 का गठन मेडिकल कॉलेजों में रैगिंग को रोकने के लिए किया गया है। विश्वविद्यालयों एवं कॉलेजों के द्वारा नामांकन के समय अब विद्यार्थियों एवं माता-पिता से रैगिंग न करने का शपथ पत्र भी लिया जा रहा है।
शिक्षण संस्थानों के प्रोस्पेक्टस में भी रैगिंग रोकने के लिए रोकने से संबंधित कानून एवं सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देशों का भी उल्लेख किया जा रहा है एवं रैगिंग करने पर दिए जाने वाले दंड का भी उल्लेख किया जा रहा है। प्रशासनिक दंड के तहत रैगिंग करने वाले छात्रों को कक्षाओं एवं शैक्षणिक विशेषाधिकारों में भाग लेने से रोकना एवं अन्य लाभों से रोकना, परीक्षा का परिणाम रोकना, जुर्माना करना, छात्रावास से निष्कासन एवं प्रवेश को रद्द करना आदि दंड दिया जा सकता है। अगर रैगिंग गंभीर प्रकृति का है तो पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज की जा सकती है। पुलिस रैगिंग के प्रकृति के आधार पर आईपीसी के सेक्शन दो सौ चौरानवे, तीन सौ तेईस, तीन सौ चौबीस, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ छब्बीस, तीन सौ उनचालीस, तीन सौ चालीस, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस, पाँच सौ छः, तीन सौ सात एवं तीन सौ दो के तहत आपराधिक मुकदमा दर्ज कर सकती है एवं रैगिंग करने वालों को न्यायालय से सजा दिलवा सकती है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी समय समय पर रैगिंग को रोकने के लिए अनेक दिशा निर्देश दिए हैं, जिसमें 18 मई 2009 को दिए गए निर्णय University of Kerala versus councils principals colleges Kerala and others उल्लेखनीय है। राज्य सरकारों ने भी रैगिंग को रोकने के लिए कानून बनाए हैं। आंध्र प्रदेश सरकार ने Andhra Pradesh prohibition of ragging act उन्नीस सौ संतानवे, महाराष्ट्र सरकार ने Maharashtra prohibition of ragging act उन्नीस सौ निन्यानवे, हिमाचल प्रदेश सरकार ने educational institutions prohibition of ragging act 2009 और जम्मू एवं कश्मीर सरकार के द्वारा प्रोहिबिशन ऑफ रैगिंग एक्ट बीस सौ ग्यारह बनाए गए हैं। राज्य सरकारों द्वारा बनाए गए कानून भी शैक्षणिक संस्थानों में रैगिंग रोकने के लिए पर्याप्त है। रैगिंग एक अपराध है, इसे रोकना आवश्यक है। पीड़ित व्यक्ति को कानून का सहारा लेना चाहिए और दोषी व्यक्तियों को दंड दिलवाने का प्रयास होना चाहिए। रैगिंग रोकने से संबंधित कानूनों का अधिक से अधिक प्रचार प्रसार होना चाहिए, जिससे लोगों के बीच जागरूकता आ सके एवं इस अपराध को रोका जा सके। धन्यवाद। जय भारत।